दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है ओप्पो ब्रांड की है। बैक साइड में नीचे की तरफ आप देख सकते हैं ओप्पो की ब्रांडिंग है। इसका मॉडल नंबर आपको बता देता हूं, मॉडल नंबर है OPPO A59 5g। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है OPPO A59 5g। Device में प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि डिवाइस हमारी पूरी तरह से password lock है। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, अगर आप भी Oppo A59 5g use कर रहे हैं, आपकी डिवाइस pattern, pin या password lock है, तो मेरी इस वीडियो को देखने के बाद घर बैठे बैठे विदाउट पीसी विदाउट laptop बिल्कुल फ्री में आप अपने oppo A59 5g को unlock कर पाएंगे, यानी कि इसका pattern, pin या password lock रिमूव कर पाएंगे। तो दोस्तों आपने देखा डिवाइस हमारी पूरी तरह से password lock है। अब ध्यान से सुनिए डिवाइस को unlock कैसे करना है। देखिए दोस्तों, डिवाइस को unlock करने के लिए सबसे पहले तो आपको इसे पूरी तरह से पावर ऑफ करना होगा, और जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से पावर ऑफ हो जाए तो डिवाइस के राइट साइड की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको पावर अनलॉक बटन, और डिवाइस के लेफ्ट साइड की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो बटन, वॉल्यूम अप और डाउन बटन देखने को मिलेगी। ध्यान से सुनिए डिवाइस को unlock कैसे करना है। जैसा कि मैंने आपको बताया, सबसे पहले तो आपको डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ करना होगा। जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से पावर ऑफ हो जाए तो आपको करना क्या है, ये जो वॉल्यूम डाउन बटन है और ये पावर अनलॉक बटन, आपको करना क्या होगा, वॉल्यूम डाउन और पावर अनलॉक बटन, इन दोनों बटन्स को आपको एक साथ प्रेस करके रखना होगा नियर अबाउट फाइव सेकंड के लिए। ओके, फाइव सेकंड के बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस ऑन होगी और डिस्प्ले पे ओप्पो का लोगो दिखेगा। ध्यान रहे दोस्तों, डिवाइस जैसे ही ऑन होगी और ओप्पो का लोगो दिखेगा, आप तुरंत इन दोनों बटन से अपनी फिंगर हटा लेंगे। ओके, और मैक्सिमम फाइव सेकंड तक वेट करेंगे तो आप देखेंगे आपकी डिवाइस OPPO A59 5g पूरी तरह से recovery mode पर एक्टिव हो जाएगी। तो मुझे उम्मीद है मेथड आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं। अभी भी देख सकते हैं डिवाइस पूरी तरह से password lock है। तो मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले इसे पावर ऑफ करना है। तो पावर ऑफ करने के लिए वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके आप डिवाइस को सबसे पहले पावर ऑफ कर लें। ओके, डिवाइस पावर ऑफ हो गई। अब ध्यान से देखिएगा, ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाने जा रहा हूं। तो दोस्तों ये रहा वॉल्यूम डाउन बटन और ये रहा पावर अनलॉक बटन। मैंने बताया था इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है फाइव सेकंड के लिए। तो ये देखिए इन दोनों बटन को मैंने प्रेस किया, फाइव सेकंड तक प्रेस करके रखिए, आपकी डिवाइस ऑन होगी और ओप्पो का लोगो दिखेगा। ओप्पो का लोगो दिखा, इन दोनों बटन से हम अपनी फिंगर हटा लेंगे। ओके, और मैक्सिमम फाइव सेकंड तक वेट करने के बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस टोटली recovery mode पर एक्टिव हो जाएगी। और ये देखिए डिवाइस कंप्लीटली recovery mode पर एक्टिव हो गई। ओके, तो वीडियो को ध्यान से देखकर सारे स्टेप्स को फॉलो करिए, आपकी डिवाइस recovery mode पर एक्टिव हो जाएगी। अब यहां पे ध्यान दीजिए, ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं चाइनीज लैंग्वेज है, लेकिन बिल्कुल नीचे की तरफ इंग्लिश लैंग्वेज। हमारे लिए जो कंफर्टेबल लैंग्वेज है वो है इंग्लिश, तो हम सिंपल यहां इंग्लिश पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही मैंने इंग्लिश पे क्लिक किया दोस्तों, तो यहाँ पे न्यू इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। सबसे ऊपर की तरफ लिखा है रिकवरी और नीचे की तरफ आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, फॉर्मेट डेटा, रिबूट डिवाइस और पावर ऑफ।
आपको डिवाइस को अनलॉक करना है, इसका pattern, pin या password lock ब्रेक करना है, इसलिए आपको क्लिक करना होगा फॉर्मेट डेटा पे। तो यहां से मैंने फॉर्मेट डेटा पे क्लिक किया। अब जैसे ही मैंने फॉर्मेट डेटा पे क्लिक किया तो यहां ऊपर की तरफ देखिए लिख के आ गया फॉर्मेट डेटा, उसके बाद लिखा है प्लीज इंटर वेरिफिकेशन कोड, और यहां पे ध्यान दीजिए, यहां पे लास्ट में आपको चार अंकों का कोड देखने को मिलता है। एक चीज ध्यान दीजिए, ये जो चार अंकों का कोड है दोस्तों ये कंटिन्यू चेंज होता रहता है। मेरे कहने का मतलब यह है दोस्तों कि अगर यही सेम प्रोसेस आप अपने डिवाइस में फॉलो करेंगे तो आप देखेंगे जो चार अंकों का कोड है ये कंटिन्यू चेंज होकर आएगा। ओके, तो पूरा कहने का मतलब यह है कि आपको कोड को लेकर कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, कोड कंटिन्यू चेंज होता रहता है। तो आपको सिंपल ये कोड अब एंटर करना है। तो चलिए कोड एंटर करते हैं। कोड है दोस्तों वन फोर, उसके बाद टू और लास्ट में सिक्स। अब ये देखिए, जैसे ये चार अंकों का कोड मैंने एंटर किया तो यहाँ पे न्यू इंटरफेस देखने को मिलता है। सबसे ऊपर लिखा फॉर्मेट डेटा, उसके बाद लिखा all user data will be reset, और आपके पास दो ऑप्शन है, कैंसल और फॉर्मेट। तो फाइनली आपको क्लिक करना होगा फॉर्मेट पे। तो यहाँ पे मैंने फॉर्मेट पे क्लिक किया। अब जैसे ही फॉर्मेट पे क्लिक किया, ये देखिए प्रोसेस होने लगा, और जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होगा ना, लास्ट में आपको लिख के आएगा डेटा फॉर्मेटेड। ये देखिए डेटा फॉर्मेटेड आ गया और लास्ट में आपको दिखता है ओके। तो डेटा फॉर्मेटेड का मैसेज आ गया, इसका मतलब डिवाइस आपकी कंप्लीटली अनलॉक हो गई। तो फाइनली आपको क्लिक करना होगा ओके पे। तो यहां से मैंने ओके पे क्लिक किया। अब जैसे ही मैं ओके पे क्लिक करूंगा, आप देखेंगे आपकी डिवाइस OPPO A59 5G यहां पे रिबूट हो जाएगी। डिवाइस रिबूट हो गई और अब दोस्तों आपको वेट करना है डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने के लिए। और मैं आपको बता दूं, जब डिवाइस आपकी रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव होगी तो आप देखिएगा आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं करेगा और आपकी डिवाइस कंप्लीटली अनलॉक हो जाएगी। इस video में मैंने आपको बता दिया OPPO A59 5G को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका। मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरी इस वीडियो को देखने के बाद घर बैठे-बैठे विदाउट पीसी विदाउट laptop बिल्कुल फ्री में आप अपने OPPO A59 5G को अनलॉक कर पाएंगे। एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को शेयर करना बिल्कुल न भूलें, लाइक करें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। डिवाइस फिलहाल हमारी रिबूट हुई है, अभी आपको वेट करना होगा इसे पूरी तरह से एक्टिव होने तक। अब ये देखिए दोस्तों, मैक्सिमम हमने एक से दो मिनट वेट किया, डिवाइस हमारी रिबूट हुई और डिवाइस रिबूट होकर एक्टिव हो चुकी है। आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। चलिए मैं कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके दिखा देता हूं। तो सबसे पहले क्लिक करना होगा आपको इस एरो पे, यहां से सिंपल आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। ओके, यहां से आपको अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट करनी है, उसके बाद आप कंटिन्यू पे क्लिक करें। ओके, यहां पे देखिए बॉक्सेस हैं, तो इन चारों बॉक्सेस को आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करके रखना है। उसके बाद आप सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करिए, यहां से वंस अगेन आप नेक्स्ट पे क्लिक करें। ओके, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे आ चुके हैं, तो ऊपर की तरफ देखिए स्किप का ऑप्शन है, तो आप स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करें।
ओके, नीचे से आपको सिंपल मोर पे क्लिक करना है। वंस अगेन मोर पे क्लिक करिए, यहां से एक्सेप्ट करिए। ओके, ये जो ऑप्शन है दोस्तों अनलॉक मेथड, तो यहां से आप चाहें तो फिर से अपने डिवाइस में pattern, pin, password, फेस या फिंगर लॉक अप्लाई कर सकते हैं। इस ऑप्शन को मैं स्किप करूंगा, इसलिए मैंने स्किप पे क्लिक किया। ओके, बटन और गेस्चर दो ऑप्शन मिलते हैं, आपको जो पसंद आए वो आप यहां से सिंपल सेलेक्ट करें। ओके, और उसके बाद नीचे से सिंपल आप नेक्स्ट पे क्लिक करें, यहां से आपको डन पे क्लिक करना है। यहां पे देखिए कुछ यूजफुल एप्लीकेशन है, आप चाहें तो इसे इंस्टॉल कर सकते हैं या इस ऑप्शन को मैं ऊपर से स्किप भी कर सकता हूं। ओके, लास्ट में आपको मिलेगा गेट स्टार्टेड, आप इस पे क्लिक करें और बस आपकी डिवाइस OPPO A59 5G पूरी तरह से अनलॉक हो गई, पूरी तरह से एक्टिव हो गई। और दोस्तों आप देख सकते हैं अब डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। तो ये पूरा फुल प्रोसेस था OPPO A59 5G को अनलॉक करने का। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करिए। दो चीजें और बताऊंगा दोस्तों, अगर आपको ये डिवाइस परचेज करनी हो तो इसके सारे कलर, सारे वेरिएंट का परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है, आप चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस घर बैठे-बैठे अनलॉक करवानी हो तो आप मुझसे जरूर कॉन्टेक्ट करिए, मेरा कॉन्टेक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching this video.